गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज के क्लास में आपका सब्जेक्ट इंग्लिश ग्रामर है और चैप्टर टू। इससे पहले चैप्टर वन आप पढ़ चुके हैं। चैप्टर टू का क्रैश कोर्स में आपका नेमिंग वर्ड्स है। Naming words is called noun. Naming words को ही हम लोग नाउन कहते हैं। तो चलिए हम लोग अब नेमिंग वर्ड्स के बारे में जानेंगे बुक में। चैप्टर टू में आपका है नेमिंग वर्ड्स, नाम वाले शब्द, ठीक है। और नाउन क्या है? Place of person, things, animals, जितने भी नाम हम लोग देखते हैं उसी को हम लोग नेमिंग वर्ड्स भी कहते हैं और वही नाउन भी कहलाता है। You know people have names. जितने भी पीपुल हैं उनके सभी कुछ कुछ न कुछ तो नाम होता है। जैसे अभी आप यहाँ पिक्चर में आप देख रहे हैं doctor, teacher, policeman. Animal have name, animals के भी नाम होते हैं, जैसे हॉर्स। तो देखिए यहाँ पे हॉर्स है, डक है, कैट है, ये सब और भी अदर एनिमल्स है, सभी का नाम होता है। प्लेस ऑल्सो हैव नेम्स, जो जगह होता है उसका भी नाम होता है। जैसे आप स्कूल आते हैं तो स्कूल बोला जाता है, हम लोग पूजा करने जहाँ जाते हैं उसको टेम्पल बोलते हैं, आप लोग शाम में जहाँ खेलते हैं वो क्या है, पार्क कहलाता है। थिंग्स हैव नेम्स टू, जो थिंग्स हम लोग अपने अराउंड देखते हैं, आपके अराउंड अभी भी आपके पास बुक होगा, पेंसिल है, रेजर है, ये सारे क्या है, ये थिंग्स हैं, तो इनके भी नाम होते हैं, जैसे बॉल, कप, कार। तो जितने भी नेम है, जो थिंग्स है, एनिमल्स है, पीपल है, उन सब के जित-, जो भी नेम है वो सारे जो है नाउन कहलाते हैं, ठीक है। अब यहाँ आपका एक्सरसाइज में है कि पिक्चर का नाम, पिक्चर दिया हुआ है, उसका आपको नाम लिखना है, ठीक। तो अब यहाँ देखिए, let's learn name of person, places, animals और थिंग्स आर कॉल्ड नेमिंग वर्ड्स। जो पर्सन का नेम होता है, चाहे जगह का नाम हो, एनिमल्स का नाम हो या कोई वस्तु का नाम हो, उसको हम लोग क्या कहते हैं, naming words. Naming words are also called noun. Naming words को ही हम लोग नाउन कहते हैं। यहाँ पे आपका एक्सरसाइज में ये आपका बॉक्स में कुछ नाम दिया हुआ है, इसी में से आपको फोर भाग में डिवाइड करना है। यहाँ पे पर्सन का नाम लिखना है और यहाँ एनिमल्स का लिखना है और यहाँ पे हॉस्पिटल, सॉरी प्लेस का नाम लिखना है और यहाँ पे थिंग्स का नाम लिखना है। तो जो बॉक्स में दिया हुआ है उसी में से आपको अलग-अलग करके यहाँ लिखना है। तो ये आपका हम यहाँ पे इसको फिलअप कर चुके हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखिए कि draw a line from the picture to its name. यहाँ पे आपका पिक्चर बना हुआ है, उसके यहाँ पे नेम भी है, आपको इसको पिक्चर के साथ ड्रॉ करना है। नेम जो है उसको पिक्चर के साथ ड्रॉ करना है, ठीक है। फिर है आपका यहाँ पे write the name of three more things you like very much. Things I like, यहाँ पे आपके हिसाब से कि आपको क्या-क्या पसंद होगा वो आपको लिखना है। जैसे यहाँ पे I like cake chocolate दिया हुआ है, आपको क्या करना है कि थ्री और जो आपको पसंद है वो यहाँ लिखना है। यहाँ फिर दूसरा है आपका कि write the name of three people you would like to meet some day. तीन ऐसे पीपल्स का नाम लिखना है जो कि आप कभी उनसे कभी-कभी मिलते हैं, ठीक है। फिर है write the name of three animals you have not seen but would like to see. Three ऐसे पीपल का नाम, थ्री ऐसे एनिमल्स का नाम लिखना है जिसको आप देखे नहीं हैं लेकिन आप देखना उसे पसंद करेंगे। तो हम यहाँ पे तीन का नाम लिख दिए हैं। यहाँ पे कैमल, ऑस्ट्रिच है, जैसे पांडा, लियोपार्ड, हिप्पोपोटामस, इन तीनों को आप लोगों को देखने का इच्छा हो रहा होगा, ठीक है। ये सब आप लोग नहीं देखे होंगे। फिर है आपका underline the naming words in the sentence. यहाँ पे सेंटेंसेस है, इसमें आपको एक सेंटेंस में कभी किसी में दो, किसी में वन, किसी में थ्री भी हो सकता है। तो आपको नेमिंग वर्ड्स जो है उसको आपको जो है पिक आउट करके अंडरलाइन करना है, ठीक है। फिर क्या है कि fill in the missing letter boxes with help of the clue one has been done for you. I bark, bark means होता है भोंकना और I means मैं, मैं भोंकता हूँ। कौन भोंकता है? डॉग। तो यहाँ आप क्या लिखिएगा? Dog. If you turn me I give you letter. जब, अ, if you turn मी, जिसको आप टर्न करते हैं और आपको वाटर देता है, तो क्या हो गया? Tap. I swim in pond, pond में कौन स्विम करता है? तो यहाँ क्या है? डक। तो इस तरह आपका क्लू दिया हुआ है, आपको यहाँ पे इसको लिखना है, ठीक है। फिर है आपका सर्कल इन ईच ग्रुप। यहाँ पे कुछ ग्रुप दिया हुआ है और जैसे कि इस ग्रुप में अब यहाँ पे देखिए the things, things है, तो यहाँ इस ग्रुप में क्या है? काव, कैट, कप। दो थिंग्स कप है तो हम थिंग्स को सर्कल किए। फिर है एनिमल्स, तो राहुल, रैट, बॉल, तो रैट एनिमल है तो उसको हम लोग सर्कल किए। तो इस तरह करके जो है आपका ये कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट क्लास में आपको अगला चैप्टर पढ़ाएँगे, ठीक है। तब तक गुड डे।